दोस्तों पावभाजी बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे मैंने गोबी और गाजर को उबाल लेंगे हम अब हमने कढ़ाई में यहाँ पे दो बड़े चमच घी लिया है आप चाहे तो मक्षन भी ले सकते हैं इसमें मैंने दो बड़े चमच जीरा डाला है और इसके बाद हम इसमें टमाटर सबसे पहले फ्राई करेंगे तेखिए दोस्तों हमारे टमाटर जो हैं वो पग गए हैं इसमें मैंने अभी सबी सबजिया जो मैंने महीन काटी थी उन्हें मिक्स कर लिया है और इसे दो मिनट के लिए ढग कर पकाएंगे अब इसमें हमने सबी मसाले मिक्स किये हैं हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, सबजी मसाला पाउडर, साथी मैंने पाव भाजी मसाला पाउडर दो बड़े चमश डाला है और इसमें इसके बाद हम कसूरी मेथी डालेंगे दोस्तों इसे इसका स्वाथ बहुत ही अच्छा हो जाता है बाजी का और दोस्तों अब हम इसमें फ्रोजर मटर डाला है साथी मैंने जो सबजियां पहले उबाल ली थी गोबी, गाजर और आलू को उन्हें अच्छी तरह से मिश्च करके दो बड़े कप पानी डाल कर इसे धख कर चतीन से चार मिनित ले पकाएंगे ये देखिए दोस्तों हमाई पावभाजी बन कर तयार है इसमें मैंने उपर से आधा चमश निम्बू का रस भी मिलाया है और अब हम अपने पाव सेकेंगे पाव सेक नेख ले मैंने यापर दो बड़े चमश मक्षन डाला है इसमें महीन कटी हुई हरी धनिया डालेंगे साथ ही इसमें मैंने पावभाजी मसाला भी डाला है जिससे कि पावभाजी में पाव का स्वाथ बहुत ही अच्छा आता है दोस्तों हमाई गर्मा गरम पावभाजी बन कर तयार है इसे एक बार घर में जरूर ट्राइ करिएगा बहुत ही अच्छी बनती है